हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे problems in media planning की media planning में कौन कौन सी समस्याएं होती है। तो प्रॉब्लम्स ऑफ media planning के इस वीडियो में आप देखेंगे फर्स्ट है इनसफिशिएंट इन्फॉर्मेशन, कि जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है वो प्रॉपर नहीं है, कंप्लीट नहीं है। सेकंड आता है टाइम प्रेशर, कि टाइम पे आपको प्लान को कंप्लीट करना है, एड को रन करवाना है। नेक्स्ट आता है डिफ़िकल्टी इन ऑडियंस मेजरमेंट, कि ऑडियंस का हम मेजरमेंट नहीं कर सकते। नेक्स्ट है डिफ़िकल्टी इन कॉस्ट कंपैरिजन, कि कॉस्ट का कंपैरिजन करने में डिफ़िकल्ट होता है। और लास्ट आता है इनएडिक्यूट एक्सपर्टाइज। इन सभी को डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप advertising management की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसमें कि आप advertisement से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे। और डिस्क्रिप्शन में Management और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, कमेंट कीजिए। और डिस्क्रिप्शन में सोशल media का लिंक्स भी अवेलेबल है, आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। अब इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं। फर्स्ट प्रॉब्लम होती है इनसफिशिएंट इन्फॉर्मेशन, कि जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है वो इनसफिशिएंट है, मतलब कि उतने में काम नहीं चल सकता। तो media planning में ह्यूज इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है ताकि टारगेट कस्टमर्स के बारे में आप पूरी तरीके से जान सके और उसके अकॉर्डिंग मैसेज को बना सके। तो इसमें इंक्लूड होता है इन्फॉर्मेशन लाइक एज क्या होगी, टेस्ट कैसा है, एटीट्यूड, एजुकेशन का लेवल, जोग्राफिकल एरिया, ये सब जानने की एडवर्टाइज़र की नीड होती है ताकि वो कॉम्पिटिटर से अच्छी स्ट्रेटजीज बना सके, उनसे आगे निकल सके और उनका advertisement ज़्यादा रन हो, लोग उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से मैसेज को रिसीव करें। तो वो जब भी एड रन करवाना है तो media planning में उसको रिक्वायर्ड होती है कि वो कस्टमर्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन जाने कि किस एज का कस्टमर है तो उसको कैसी चीज़ें पसंद होगी, कैसा टेस्ट होगा, कितना एजुकेटेड है तो उसके अकॉर्डिंग उसका टेस्ट डिफरेंट होता जाता है। लाइक जो ज़्यादा एजुकेटेड लोग होते हैं वो सिंपल सोबर दिखना ज़्यादा पसंद करते हैं, लाइट कलर्स लेना पसंद करते हैं। वहीं पे जो अनएजुकेटेड वो एकदम ब्राइट दिखना पसंद करते हैं, तो वो डिफरेंट हो जाता है। तो ये डिपेंड करते कि आपकी ऑडियंस कैसी है, तो उसके अकॉर्डिंग आप स्ट्रेटजीज बना सकते हैं। तो advertising कंपनीज़ को रिक्वायरमेंट होती है कि advertising एजेंसीज उनको पूरी इन्फॉर्मेशन दे, उसके बारे में उनको पता हो कि कंपनी की कैसी रेट से इमेज है और कैसी रेटिंग है। तो कंपनीज़ के बारे में भी पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए ताकि ब्रांड को कितना प्रमोट करना है, कितने उसके प्रमोशन की ज़रूरत होगी, जो भी ऑब्जेक्टिव सेट किया है कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, तो वो अचीव हो सके। तो बेस्ट एजेंसी को सिलेक्ट करना और फिर उसके पास सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल करवाना, तो ये पॉसिबल नहीं हो सकता है कि किसी भी कस्टमर्स के बारे में या टारगेट ऑडियंस के बारे में आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन। फॉर एग्जांपल कुछ फैमिली वाली चीज़ होती है तो फैमिली में आपको नहीं पता कि कौन कौन यूज़ करता है, कितना यूज़ करता है। जो मेन मेंबर होता है या जो पापा होते हैं वही जाके परचेस करके ले आते हो, बाकी सब लोग यूज़ करते हैं। तो ये डिफ़िकल्ट हो जाता है मेज़रमेंट के लिए। नेक्स्ट सेकेंड है टाइम प्रेशर कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को टाइम पे कंप्लीट होना। जो इन्वायरमेंट है वो सडन है और क्विक है, वो मतलब डेली चेंज होता रहता है। तो आप जो भी चेंजिंग चीज़ें हैं उसको आप एकदम से मेज़र नहीं कर सकते, समझ नहीं सकते। जब तक आप समझेंगे फिर से वो चेंज हो जाता है। तो ये डिफ़िकल्ट होता है कि हम उस पर्टिकुलर टाइम में हमको बहुत फास्ट डिसीज़न लेना होता है एडवर्टाइज़र को एडवर्टीज़मेंट से रिलेटेड। अगर media planning प्रॉपर एनालिसिस के नहीं होगी तो सारे एफर्ट जो होते हैं वो वेस्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा टाइम प्रेशर क्रिएट करता है एडवर्टाइज़र के ऊपर, ताकि वो जब टाइम हो मतलब करेक्ट टाइमिंग पे वो सही डिसीजंस ले सके अप्रोप्रिएट टाइमिंग पे, उसके ऊपर टाइम का प्रेशर भी होता है कि सही टाइमिंग पे सही डिसीजंस को लेना। फॉर एग्जांपल कि कुछ नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है तो उन्होंने क्या करा, समर हमारा भी जनरली चलता है आ, मार्च के एंड से या मार्च मिड से जून के स्टार्टिंग तक। तो उन्होंने क्या करा कि अप्रैल में कोई सा प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर करा या फिर लॉन्च करने की कोशिश की कुछ कोल्ड ड्रिंक या जूस, तो वो उस टाइम पे ही चलेगा, ठंडा है तो। तो अप्रैल में जब लॉन्च किया तो वो मई में एडवर्टीजमेंट्स रन करवाएंगे, तो अगर मई में उनको स्लॉट ही नहीं मिला तो वो जून में करवाएं तो उसका कोई रिजल्ट नहीं आएगा। तो उनके ऊपर बहुत टाइम का प्रेशर होगा कि वो ऐसे media पे सोचो जो कि अप्रैल में ही उनका एड दे सके, वरना उनके उस प्रोडक्ट का प्रोडक्शन करने का कोई मतलब नहीं होगा, वो उस ईयर वेस्ट हो जाएगा और उनका जो स्टॉक है वो पूरा लॉस में जाएंगे। एक साल का ज़्यादा उन्होंने जो फंड लगाया है उस पर इंटरेस्ट लगता रहेगा। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती है अगर टाइम पे सही डिसीज़न ना लिया हो तो। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है डिफ़िकल्टी इन ऑडियंस मेज़रमेंट, कि ऑडियंस के मेज़रमेंट को करने में डिफ़िकल्ट होता है। तो इसका मतलब होता है कि नंबर ऑफ़ पर्सनस जो रहते हैं वो स्पेंड करते हैं अपने टाइम को किसी भी पर्टिकुलर media पे, उसको हम जान नहीं सकते हैं, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। मेनली जब ब्रॉडकास्टिंग media की बात आती है, अगर कौन सा पर्सन पर्टिकुलर टाइम पे कौन सा प्रोग्राम देखता है, कितने टाइम के लिए देखता है, वो हम एनालिसिस नहीं कर सकते। यहाँ पे कलर्स टीवी चल रहा है, यहाँ पे सोनी टीवी चल रहा है, यहाँ पर स्टार प्लस चल रहा है। तो हमको नहीं पता है किसी ने ये पाँच मिनट देखा, कोई ये दस मिनट देख रहा है, कोई ये पंद्रह मिनट, मतलब और हो सकता है कि इसमें जब advertisement आया मैंने इसको लगा लिया, फिर इसमें एड आया तो इसको लगा लिया, फिर इसमें एड आया तो फिर इसको, तो मतलब मैं ऐसे स्विच करती रही। तो ये डिफ़िकल्ट हो जाता है पर्टिकुलर टेलीविज़न प्रोग्राम के बारे में एनालिसिस करना कि कौन कितने टाइम पे कौन से media पे रुकता है। तो टारगेट ऑडियंस को कैसे कवर करेंगे ये भी बहुत डिफ़िकल्ट होगा कि किस टाइम पे उनको कौन से media पे एड दिखाना है। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है डिफ़िकल्ट इन कॉस्ट कंपैरिजन। जब भी कॉस्ट की बात आती है कि डिफरेंट media पे हम कितनी कॉस्ट इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये ट्रबल हो जाता है कि हम राइट डिसीजंस को कैसे लेंगे। तो जितने डिफरेंट media अवेलेबल है वो डिफरेंट बेसिस पे डिफरेंट कॉस्ट लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर प्रिंट media की बात की जाए तो प्रिंट media की कॉस्ट पर वर्ड या फिर स्क्वायर सेंटीमीटर्स के अकॉर्डिंग होती है कि इतने स्पेस में एड देना है तो इतना प्राइस लगेगा। मतलब पर्टिकुलर आप इतना भी एड देखते हैं तो ये भी फाइव थाउजेंड के आसपास हो जाता है, जो कि वो छोटा सा स्मॉल वाला है जो आप advertisement देखते हैं। तो ये पर वर्ड के अकॉर्डिंग, पर स्पेस के अकॉर्डिंग काउंट होते हैं। नेक्स्ट आता है ब्रॉडकास्टिंग media. ये कॉस्ट पर सेकेंड के हिसाब से लगता है कि आपका टाइमिंग कितना है, कितने पैसे लगेंगे। तो कॉस्ट कंपैरिजन डिफ़िकल्ट होता है डिफरेंट media के अकॉर्डिंग कि किसमें कितनी कॉस्ट आ रही है, और फिर उस media के अकॉर्डिंग आप चूज़ करते हैं कि आपका कितना बजट है तो आप कौन से media पे जा सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है इनएडिक्वेट एक्सपर्टाइज कि पर्टिकुलर फील्ड में आपको एक्सपर्टाइज होना चाहिए, मतलब आपके पास स्पेसिफिक नॉलेज होना चाहिए उससे रिलेटेड सभी चीज़ों के बारे में। तो media planning एक इजी टास्क नहीं है, इसमें एक्सपर्ट की ज़रूरत होती है ताकि आपको किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में डीप नॉलेज हो, कैसे आप राइट media को सिलेक्ट करेंगे, उसमें कितनी सर्विसेज की रिक्वायर्ड है, कितना टैलेंट होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, स्किल्ड एडवर्टाइज़र होना चाहिए। अगर एडवर्टाइज़र के पास सफिशिएंट नॉलेज, एक्सपीरियंस और टैलेंट नहीं होगा तो वो media में रॉन्ग डिसीजंस ले लेता है और उसके एफर्ट्स वेस्ट हो जाते हैं। तो पर्टिकुलर फील्ड में आपको एक्सपर्ट होना पड़ेगा, मतलब media planning कर रहे हैं तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कौन से media कितनी कॉस्ट लगती है, किस टाइमिंग पे किस कौन से टाइप की ऑडियंस एड देखना पसंद करती है, ताकि आप राइट सिलेक्शन कर सकें जब भी आपको एड दिखाना है कि कौन से एड को कौन से टाइम स्लॉट या कौन सी प्लेस पे दिखाना है। Problems in media planning के इस वीडियो में आपने पढ़ा फर्स्ट इनसफिशिएंट इन्फॉर्मेशन की जो भी इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल है वो प्रॉपर नहीं है। सेकंड होता है टाइम का प्रेशर। नेक्स्ट आता है डिफिकल्ट इन ऑडियंस मेजरमेंट कि ऑडियंस कब क्या देखना पसंद करती है उसको डिफिकल्ट होता है मेजरमेंट में। नेक्स्ट होता है डिफिकल्ट इन कॉस्ट कंपेरिजन कि हम डिफरेंट media की कॉस्ट डिफरेंट होती है तो उसमें हम कंपेयर कैसे करें, ये भी डिफ़िकल्टी है। नेक्स्ट आता है इनएडिक्वेट एक्सपर्टाइज कि media planning में आप जो भी पर्सन media Planner है उसका एक्सपर्टाइज होना चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.